ओम शांति। बाबा ने आकर हमें सर्वशक्ति संपन्न बनाया है। भगवान जब इस धरा पर आते हैं तो अपनी महान आत्माओं को अपने जैसा बना देते हैं, ताकि सृष्टि के सारे शेष कार्य उन आत्माओं के द्वारा संपन्न होते रहें। क्योंकि एक समय ऐसा आता है जब निराकार भगवान को सभी लोग भूल जाते हैं और अपने इष्ट देव देवियों की ओर देखते हैं। तो हमें सर्वशक्तिवान से रोज बहुत समय सारी शक्तियां लेनी हैं। हम उससे कनेक्ट होते हैं, उसके स्वरूप पर बुद्धि को स्थिर करते हैं, तो उनकी शक्तियां हम में समाने लगती हैं। इसको ही राजयोग कहते हैं। और जो जितना इसका अभ्यास करते हैं उनको उतना ही ज़्यादा शक्तियां मिलती रहती हैं। परंतु इसके लिए आवश्यक होता है स्वयं को मास्टर सर्वशक्तिवान के स्वमान में रखना, व्यर्थ को बिल्कुल अवॉइड करना और किसी तरफ हमारी बुद्धि का आकर्षण न रहे, तब एक से हमें सब कुछ प्राप्त होता रहेगा। तो इसका अभ्यास सवेरे भी शाम को भी हमें करते रहना है। और साथ में बाबा का एक और बहुत सुंदर महावाक्य है, यदि तुम ये याद रखो कि सर्वशक्तिवान मेरे साथ है तो उसकी सारी शक्तियां तुम में समाती रहेंगी। बहुत बड़ी चीज हो जाएगी। और ये याद रखना बहुत सहज है, केवल हमें धुन लगाने की जरूरत है। हम दृढ़ता पूर्वक ये सब अभ्यास करते रहें तो सारी शक्तियां आ जाएंगी। बहुत बड़ी शक्ति आएगी, प्योरिटी की शक्ति। हमारे निर्मल स्नेह में भी बहुत बड़ी शक्ति भर जाएगी। हमारा ज्ञान भी शक्तिशाली होता जाएगा। बहुत बड़ी चीज है ये। केवल वो आठ शक्तियां ही नहीं, ये सब और भी कई शक्तियां हैं। हमारी शुभ भावनाओं में भी बहुत शक्ति भर जाएगी। तो हमें ये स्मृति भी रखनी है कि मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। इससे हमारी सारी शक्तियाँ जागृत अवस्था में रहेंगी। और साथ-साथ एक-एक शक्ति के बारे में भी हमें चिंतन करना है और उन्हें स्वीकार करते रहना है। जैसे सहन शक्ति है। तो मैं सहन शक्ति से संपन्न हूँ। संकल्प दे अपने को। मैं हर परिस्थिति, सर्दी, गर्मी, मान, अपमान, किसी के कड़वे वचन, बीमारियाँ, सबको सहन कर सकता हूँ, सहन कर सकती हूँ। रोज सवेरे अपने को ये संकल्प दें तो हमारी शक्तियाँ एक्टिव हो जाएँगी। सामना करने की शक्ति, कुछ भी आ जाए जीवन में, किसी की मृत्यु हो जाए, कोई परिस्थिति आ जाए, धन चला जाए, ऐसा लगे सब कुछ चला गया, इन सबको भी सामना करने की शक्ति मेरे अंदर है, क्योंकि सब कुछ चला गया परंतु भगवान तो मेरा है, वो तो जाएगा नहीं, वो तो मेरा साथी है। ऐसे ही समाने की शक्ति या निर्णय शक्ति या परख शक्ति, या जब आपका मन बहुत भटक रहा हो, विस्तार को संकीर्ण करने की शक्ति, ये भी बहुत इम्पोर्टेंट शक्ति है। कितना भी विस्तार हो रहा हो, सेकंड में हमें शरीरी हो जाए, यह है विस्तार को संकीर्ण करने की शक्ति, बहुत काम की है। यानी तुरंत अपने को एकाग्र कर दें तो हम अपने को स्मृति दिलाएंगे कि हमारे अंदर ये शक्तियां हैं, तो प्रैक्टिकल में पाएंगे कि हम बहुत शक्तिशाली हैं। और आगे चलकर तो हमारी शक्तियों की परीक्षा होगी, क्योंकि संसार में इस धरातल पर भय का माहौल बहुत बढ़ जाएगा। हम शक्तिशाली आत्माएं निर्भय रहेंगी और दूसरों को भी अभय दान देंगे, यानी निर्भय बनाएंगे। तो बहुत बड़ी सेवा हमें करनी है, इसलिए अपनी शक्तियों को वेस्ट नहीं करना है व्यर्थ संकल्पों में, पर चिंतन में, नहीं तो जितनी शक्ति जमा करेंगे वो नष्ट होते रहेंगे। तो सभी शक्तियों से संपन्न बने, ये दृढ़ संकल्प कर लें। ओम शांति।